नमस्कार, कैसे हैं आप? नियमित समाचारों का एक संकलन का ये पांचवा अंक है। आप सबकी सलाह रही कि आप मेन स्ट्रीम मीडिया के चिल्पों से बचने के लिए दिन भर के समाचारों का एक संक्षिप्त संकलन चाहते हैं ताकि वो आप अपनी सुविधा के मुताबिक किसी भी अवसर पर देख सकें। लगातार जो रात नौ बजे का लाइव बुलेटिन है वो जारी रहेगा। आज 28 जनवरी है, तो हम ये जानते हैं कि भारत के लिहाज से 28 जनवरी कैसा रहा। देशद्रोह के आरोप में शरजील इमाम को दिल्ली पुलिस ने बिहार पुलिस की मदद से गिरफ्तार कर लिया है। शरजील इमाम अभी सुर्खियों में आया था इस लिहाज से कि उसने एएमयू में एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि असम को कैसे भारत से काटा जाए, अलग किया जाए, उसका एक एजेंडा उसके पास है। प्रधानमंत्री मोदी ने एनसीसी के जाबाजों को संबोधित करते हुए कहा कि मैं हर जुल्म, हर गाली सहने को तैयार हूं, लेकिन अब वो रुकने वाला नहीं। युवाओं को उन्होंने कहा कि अब देश रुकने वाला नहीं है। अपने एक घंटे के भाषण में उन्होंने देश के युवाओं को एनसीसी के जाबाजों के माध्यम से प्रोत्साहित किया। उधर जयपुर में एक सभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने फिर से भारत को रेप कैपिटल कहा। मशहूर शायर मुनव्वर राना की बेटियां शाहीन बाग में देखी गईं। भाजपा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने एक बार फिर कहा है कि 11 फरवरी को जब दिल्ली में भाजपा की सरकार आ जाएगी तो शाहीन बाग का ड्रामा खत्म हो जाएगा। भाजपा के अध्यक्ष, पूर्व अध्यक्ष अब अमित शाह के एक्शन में आने के बाद ये देखा जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल की परेशानी लगातार बढ़ रही है। केजरीवाल ने 28 जनवरी को एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि पूरी ताकत उन्हें हराने के लिए लग गई है और इसके लिए केंद्र की सरकार अपनी पूरी शक्ति लगा रही है। अब खबरों को हम थोड़ा विस्तार से समझते हैं। शरजील इमाम पिछले कुछ दिनों से सुर्खियों में आया शरजील इमाम, खुद को शाहीन बाग का मास्टरमाइंड कहने वाला शरजील इमाम, जिसका एक स्टिंग ऑपरेशन वायरल हुआ था, जिसमें वो कह रहा था कि उसी ने प्लानिंग की थी कि शाहीन बाग एक ऐसा जगह है जो तीन राज्यों को जोड़ता है, दिल्ली को, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से। इसीलिए सड़क पर शाहीन बाग में महिलाओं को बैठाया गया ताकि दिल्ली को रोका जा सके, देश को रोका जा सके, परेशानियों में डाला जा सके और इसीलिए महिलाओं, महिलाएं और बच्चियों का, बच्चे और बच्चियों का सहारा लिया गया। उसी एजेंडे के तहत उसका एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें वो कह रहा है कि इतने मवाद रेलवे प्लेटफॉर्मों पर डाल दो कि पूरा देश परेशान हो जाए। और एक जगह है सिलीगुड़ी जो आसाम को जोड़ता है भारत के मुख्य हिस्से से, पूर्वोत्तर को जोड़ता है, वहाँ इतना मवाद डाल दो कि आसाम और पूर्वोत्तर को भारत से अलग किया जा सके। इस मामले को देशद्रोह का मामला माना गया है और इसी लिहाज से उसके ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा 124 के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। आज उस शर्जील इमाम को दिल्ली पुलिस ने बिहार पुलिस की मदद से जहानाबाद में ही गिरफ्तार कर लिया, जो उसका पैतृक निवास भी है। शर्जील को कल रात पटना में होने की खबर दिल्ली पुलिस को मिली थी। पाँच राज्यों की पुलिस शर्जील को लगातार तलाश रही थी। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एनसीसी कैडेट को संबोधित करते हुए कहा कि वे हर जुल्म सहने को तैयार हैं, हर गाली सुनने को तैयार हैं, लेकिन अब वो रुकने वाले नहीं हैं। युवाओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि लगातार देश में यह प्रवृत्ति रही हर मुद्दे को टालने की, इसीलिए राम मंदिर के मुद्दे को लगातार टाला जाता रहा, लेकिन उन्होंने अब इस मुद्दे का सॉल्यूशन निकाल लिया। उन्होंने इशारा किया कि किस तरह से कपिल सिब्बल इस मुद्दे को अदालत में भी पेचीदगियों में डालना चाहते थे। राफेल मामले को भी लटकाए जाने के लिए प्रधानमंत्री ने कांग्रेस और विपक्ष को कटघरे में घेरा और कहा कि 30 साल से इस देश ने रक्षा के लिए कोई महत्वपूर्ण सौदा नहीं किया, जिससे भारत की सैन्य शक्ति लगातार कमजोर हो रही थी। देश के प्रधानमंत्री ने युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि उन्होंने लगातार ऐसे काम किए बावजूद उन्हें गाली दी जा रही है, लेकिन वे रुकने वाले नहीं हैं। उधर कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने जयपुर में एक रैली को संबोधित करते हुए भारत को फिर से रेप कैपिटल बताया। दिलचस्प बात यह है कि युवाओं के इस आक्रोश रैली में जो पोस्टर लगे थे उसमें प्रियंका गांधी की तस्वीर गायब थी। आमतौर पर लगातार ये देखा गया कि <clears throat> जब दिल्ली के रामलीला मैदान में भी जब पोस्टर लगे थे कांग्रेस के पुनर्वापसी को लेकर के, तो उसमें जो कटआउट लगे थे उसमें सोनिया और राहुल के संग प्रियंका गांधी के भी कटआउट, आदम कट कटआउट लगे हुए थे, लेकिन जयपुर में प्रियंका गांधी के कटआउट गायब थे, पोस्टर से प्रियंका गायब थी। ये इस बात को इशारा कर रहा है जो लगातार हम इस बात की चर्चा करते रहे कि सोनिया गांधी कतई नहीं चाहती कि राहुल गांधी के सामने प्रियंका गांधी को खड़ा किया जाए। मनोज तिवारी भाजपा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने एक निजी चैनल से बातचीत के दौरान कहा कि 11 फरवरी के बाद शाहीन बाग का ड्रामा खत्म हो जाएगा। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल की जिम्मेदारी थी कि शाहीन बाग के ड्रामा को खत्म किया जाए, क्योंकि दिल्ली में उनकी सरकार थी, लेकिन अरविंद इससे बचते बचाते रहे, लेकिन अंदर से शाहीन बाग के साथ खड़े रहे और ये बात मनीष सिसोदिया ने भी स्वीकार किया और अरविंद केजरीवाल ने भी।
ये दिलचस्प देखने को मिल रहा है कि अरविंद केजरीवाल जो एकदम से अपनी जीत के लिए आश्वस्त थे, वो पिछले कुछ दिनों से बेचैन और परेशान नजर आ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी सरकार पूरी ताकत, पूरी ऊर्जा लगा रही रखी है उनकी सरकार को खत्म कर देने के लिए, उन्हें इस चुनाव में हरा देने के लिए। इसीलिए उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के तमाम मंत्री, दिल्ली के सभी सातों सांसद अपनी पूरी ऊर्जा दिल्ली में लगाए हुए हैं उन्हें हरा देने के लिए। ये साफ दिख रहा है कि केजरीवाल शाहीन बाग पर मनीष सिसोदिया के बयान और अपने बयान के बाद खुद ही घिरते नजर आ रहे हैं। अब शाहीन बाग के सपोर्ट में खड़े हो चुके बौद्धिक जनों में से एक मुनव्वर राना की बेटियां भी मैदान में उतर चुकी हैं। यह स्पष्ट करता है कि इस बौद्ध ऐसे ऐसे बौद्धिक समाज के लोग खाने के दांत और और दिखाने के दांत और रहे हैं। रामपुर से सांसद और सपा के कद्दावर नेता आजम खान की परेशानी एक बार फिर बढ़ गई है। लगातार कई मामले में कुर्की होने के बाद आजम खान के खिलाफ वारंट जारी किया गया है, जिसमें जयाप्रदा के खिलाफ जो उन्होंने अभद्र टिप्पणी की थी, इस मामले में उनके खिलाफ पीछे ही चार्जशीट दाखिल की जा चुकी थी, लेकिन लगातार वे अदालत में पेश नहीं हो रहे थे, इसलिए स्पेशल कोर्ट ने उनके खिलाफ वारंट जारी किया है। ये थी आज की कुछ अहम समाचार, आज की कुछ खबरें जिसका संक्षिप्त विश्लेषण हमने आपको किया। नियमित लाइव शो जिसका आपको हमेशा इंतजार रहता है और रात साढ़े नौ बजे हमेशा की तरह होगा, उसमें आप सीधे संवाद के लिए जुड़ सकेंगे ताकि देश के महत्वपूर्ण विश्लेषण विषय का हम गंभीर और रोचक विश्लेषण कर सकें। आप सबका बहुत बहुत आभार। यह वीडियो, ये विश्लेषण यदि आपको पसंद आता है तो इसी इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करके इस मंच को देशव्यापी बनाने में अपनी भूमिका निभाएं। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।